Namaskar Doston, madhya pradesh के भीतर भारतीय जनता पार्टी का हाल ये हो चुका है कि भारतीय जनता पार्टी धमकी पर उतर आई है। अधिकारियों को भारतीय जनता पार्टी धमका रही है, खुलेआम धमकी दे रही है और भारतीय जनता पार्टी धमकी नहीं दे रही है। भारतीय जनता पार्टी से इस देश के गृह मंत्री Amit Shah अधिकारियों को खुलेआम धमका रहे हैं। क्या धमका रहे हैं? धमकी में कह रहे हैं कि जो भी अधिकारी कमल का ध्यान नहीं रखे उसे छोड़ना नहीं। तो अब आप ये बताइए दोस्तों कि कोई धमकी कब देता है? भारत देश के सामाजिक इतिहास में कोई धमकी कब देता है? तब देता है जब उसे कोई काम बनता हुआ दिखाई नहीं देता है, जब उसे यह लगता है कि अब तो गई भैंस पानी में, जब उसको लगता है कि अब तो सूपड़ा साफ होने वाला है, जब उसके सामने कोई भी विकल्प नहीं बचता है, जब उसके सामने अंत यानी हार साफ साफ दिखाई देने लगती है, जब ये लगने लगता है कि अब कोई चारा नहीं बचा है, तब व्यक्ति धमकी पर उतर आता है कि ऐसा नहीं करोगे तो ऐसा कर देंगे गुरु, समझ लेना। तो भारत में तो ऐसा ही होता है। और Amit Shah धमकी पर उतर आए हैं madhya pradesh के भीतर। तो आप, आप रिजल्ट अभी से जान लीजिए कि madhya pradesh के भीतर भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से रिजल्ट क्या है और madhya pradesh के भीतर जी न्यूज के हिसाब से रिजल्ट क्या है वो भी आपके सामने है। 132 से 146 सीटें कांग्रेस के पास जाती हुई दिख रही है। 116 पर बहुमत होता है, सोलह से 116 से ज्यादा छप्पर फाड़ बहुमत दिख रहा है। 84 से 98 पर भारतीय जनता पार्टी सिमटती हुई दिखाई दे रही है। और उसके बाद Amit Shah का यह कहना कि जो भी अधिकारी कमल का ध्यान नहीं रखे उसे छोड़ना नहीं, ये बहुत कुछ बताता है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी हार स्वीकार कर ली है। दोस्तों अब ये देखिए दूसरी जगह, यहां भी madhya pradesh में बोले Amit Shah, जो भी अधिकारी कमल का ध्यान नहीं रखे उसे छोड़ना नहीं। अब इधर देखिए शाह बोले, ये अमर उजाला है, अमर उजाला कहता है, अमर उजाला कहता है कि कमल का ध्यान नहीं रखने वाले अधिकारी को छोड़ना नहीं, ये शाह बोले, शाह ने कहा, ये, ये अमर उजाला का कहना है। इधर देखिए भास्कर ने पूरी एक डिटेल छापी है, पूरी डिटेल में क्या लिखा है उन्होंने, जल्दी से लाइनें आपको पढ़कर बता देते हैं, फिर खबर में आगे बढ़ेंगे और आगे बताएंगे कि आगे किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कांग्रेस ने एक्शन ले लिया है और किस तरीके से Amit Shah चुनाव आयोग के शिकंजे में फंस सकते हैं। और अगर चुनाव आयोग ने एक्शन लिया तो इस देश में गृह मंत्रालय का पद खाली हो सकता है अगर चुनाव आयोग ने ठीक से एक्शन ले लिया। खैर चुनाव आयोग लेगा नहीं वो बात ठीक है, आप जो कह रहे हैं वो हम सुन रहे हैं आपके मन की बात, वो बात सही है कि नहीं लेगा, लेकिन जो बात है वो बात यह है कि लिखता क्या है दैनिक भास्कर, लिखता है विधानसभा चुनाव के दौरान भारत भाजपा के नाराज नेताओं को समझाने का जुम्मा अब केंद्रीय मंत्री Amit Shah ने ले लिया है, क्योंकि Amit Shah को मालूम है कि madhya pradesh के भीतर बड़ी कटा कटा कटन मंज, कटम कटौआ मचा हुआ है, कट कटौंझन मची हुई है, जिसको हमारे उत्तर प्रदेश में कहते हैं कटौंझन मची हुई है, सब एक दूसरे के सिर फोड़ रहे हैं, सारे भाजपाई भाजपाई ही भाजपाइयों के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, कोई निर्दलीय कूदा जा रहा है, कोई उसके खिलाफ उतरा हुआ है। तो Amit Shah ने जो है ये पांच जो है पांच उसमें पॉइंट्स में पूछा है कि क्या कर रहे हो भैया, क्योंकि अब अब अभी आप ये जान लीजिए कि अधिकारी को अधिकारियों का जो भी अधिकारी कमल का ध्यान नहीं रखे उसे छोड़ना नहीं है। ये कब कहा, किस परिप्रेक्ष्य में कहा, क्योंकि सच जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सिर्फ जो है कौवा कान ले गया कान ले गया ये नहीं करना है हम लोगों, क्योंकि हम लोग ulta chasma uc पर है और ये एक बहुत ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म है, सच बताता है, सच दिखाता है, चाहे इधर की हो चाहे उधर की हो, डंके की चोट पर साफ साफ शब्दों में ulta chasma uc बात कहने के लिए जाना जाता है। तो देखिए क्या कहता है अखबार, दैनिक भास्कर कहता है कि विधानसभा चुनाव के दौरान भाजपा के नाराज नेताओं को समझाने का जुम्मा खुद केंद्रीय मंत्री Amit Shah ने अपने हाथ में ले लिया है। साथ ही बूथ से लेकर चुनाव के प्रबंध को भी के भी निगरानी शुरू कर दी है। भोपाल में संभाग की वो एक बैठक के दौरान Amit Shah ने यह भी साफ कर दिया कि कोई कमल का ध्यान नहीं रखे, कोई अधिकारी कमल का ध्यान नहीं रखे, नुकसान पहुंचाए तो उसकी शिकायत आयोग में करो, छोड़ना नहीं। अब यह आयोग कौन सा है बताएंगे अभी आगे, छोड़ना नहीं है। शाह ने मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan की ओर देखकर कहा कि आप भी मैसेज कर दो कि किसी को बचा नहीं पाओगे। कौन नहीं बचा पाएगा भैया, कौन? हु? देश में सरकार आपकी है, प्रदेश में भी सरकार आपकी है, तो ये तीसरी महाशक्ति कौन पैदा हो गई जिससे बचा नहीं पाओगे? कौन नहीं बचा पाएगा अधिकारियों को, कौन नहीं बचा पाएगा? दरअसल ये अधिकारियों को एक धमकी देने का एक तरीका है कि Amit Shah जी ने कह दिया है कि बचा नहीं पाओगे गुरु, अगर आयोग, ये जो बात बता कह रहे हैं कि आयोग में उसकी शिकायत करो, तो आयोग कौन है? क्या Amit Shah खुद आयोग हैं? क्या narendra modi जी खुद आयोग हैं? या भारतीय जनता पार्टी वाले खुद आयोग हैं? कि जो आयोग कैसे भाई, आयोग कैसे शिकायत करने पर मान जाएगा? अगर कोई अधिक, कोई ये कहे, अमित, मान लीजिए कि shivraj singh chauhan चले जाएं आयोग, आयोग को मान लीजिए आप चुनाव आयोग, अगर चुनाव आयोग चले जाते हैं shivraj singh chauhan और ये बात कहते हैं कि अधिकारी जी madhya pradesh के भीतर जो चुनाव लड़वा रहे हैं चुनाव आयोग वाले, जिनका जुम्मा है चुनाव कराना, वो जो है कमल का ध्यान नहीं रख रहे हैं, चुनाव आयोग वाले भैया जरा से, जरा शिकायत लिखो और जो है उसको छोड़ना नहीं जो उन कमल का ध्यान नहीं रख रहा अधिकारी, तो क्या इस देश का चुनाव आयोग ये शिकायत मानेगा? क्या इस देश का चुनाव आयोग कार्रवाई करेगा? क्या इस देश के चुनाव आयोग ने कमल का ध्यान रखने के लिए चुनाव आयुक्त या दूसरे अधिकारी नियुक्त किए हैं चुनाव कराने के लिए? क्या इस देश के चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है कमल का ध्यान रखने की? क्या इस देश के अधिकारियों की जिम्मेदारी है कमल का ध्यान रखने की? और अगर कोई अधिकारी कमल का ध्यान नहीं रखता है तो क्या उसकी शिकायत, जैसा लिखा है यहां पर कि Amit Shah ने कहा कि उसकी शिकायत आयोग में करो तुरंत, और, और, और शिवराज जी आप भी सबको मैसेज कर दो कि ध्यान नहीं रखने वालों का जो है, ध्यान रखने वाले जो कमल का ध्यान न रखे उनको छोड़ना नहीं अधिकारियों को। तो चुनाव आयोग नहीं छोड़ेगा उन अधिकारियों को क्या जो कमल का ध्यान नहीं रखेंगे? या फिर Amit Shah जी ने चुनाव आयोग को अपने घर की जो है आयोग मान लिया है, चुनाव आयोग के अधिकारियों को जो मेन अधिकारी हैं उनको अपना नौकर मान लिया है कि जो कमल का ध्यान ना रखे उनसे चुनाव आयोग से जाके शिकायत कर दो भैया कि कमल का ध्यान नहीं रख रहा है, लौंडवा तुम्हारा, अधिकारी तुम्हारा, आदमी तुम्हारा, उसका कर्तव्य है इस देश की माटी पर अगर पैदा हुआ है तो कमल का फूल का ध्यान रखे। क्या ऐसा है? और अगर ऐसा है तो मदर ऑफ डेमोक्रेसी जो भारतीय जनता पार्टी कहती है वो कहना बंद करे। यहां भी वही बात लिखी हुई है, हाँ भी लिखी हुई है। अमर उजाला लिखता है, शाह बोले कमल का ध्यान नहीं रखने वाले अधिकारियों को छोड़ना नहीं। दिग्गी ने कहा कि ये सत्ता का अहंकार है। चलिए दिग्गी से आगे बात ध्यान आई कांग्रेस की, तो कांग्रेस ने इस पर क्या कहा है? कांग्रेस ने उसी चुनाव आयोग को खत लिखा है जिस चुनाव आयोग या आयोग के बारे में Amit Shah कह रहे हैं कि कमल का ध्यान न रखे तो आयोग से शिकायत कर देना। उसी चुनाव आयोग को ये लोग लिख रहे हैं लेटर, लेटर लिख के, चिट्ठी लिख के। हम जान रहे हैं कि आप लोग हंस रहे होंगे उधर से कि इन लोगों के लेटर लिखने से होगा क्या जी। वो भी चुनाव आयोग को लेटर लिख रहे हैं ये लोग, चुनाव आयोग को लेटर लिखने से क्या होगा? लेकिन ये लोकतंत्र है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी है, और इस मदर ऑफ डेमोक्रेसी में जी लिखना तो पड़ेगा, बताना तो पड़ेगा, कार्रवाई होए ना होए अलग बात है। देखिए कांग्रेस क्या लिखती है। कांग्रेस लिखती है, केंद्रीय गृह मंत्री, चुनाव आयोग को लिखा है ये, लिखती है केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah का कथन, जो भी अधिकारी कमल का ध्यान न रखे उसे छोड़ना नहीं, आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन, कार्रवाई करने की मांग। ये विषय लिखा हुआ है और लिखा हुआ है कि उपरोक्त विषय, विषय अंतर्गत निवेदन यह है कि भारत निर्वाचन आयोग नई दिल्ली द्वारा दिनांक 9 अक्टूबर 2023 को घोषणा उपरांत विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। आदर्श आचार संहिता प्रभावशाली है। केंद्रीय गृह मंत्री एवं भाजपा नेता Amit Shah ने दिनांक 28 अक्टूबर को भोजपा, भोपाल में सार्वजनिक रूप से बैठक के दौरान धमकी दी है कि जो भी अधिकारी कमल का ध्यान न रखे उसे छोड़ना नहीं। यदि कोई कर्मचारी कमल का ध्यान न रखे या नुकसान पहुंचाए तो उसकी तत्काल शिकायत की जाए। और उन्होंने मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan को आदेशित किया कि आप भी मैसेज कर दो कि किसी को भी बच, किसी को भी नहीं बचा पाएंगे। ये धमकी सीधे सीधे शासकीय अधिकारी कर्मचारियों का मनोबल तोड़ने एवं सत्तारूढ़ भाजपा के पक्ष में चुनाव में मदद करने के लिए बाध्य करने की धमकी है, जो कि सीधे प्रभावशील आदर्श आचार संहिता का खुला उल्लंघन है। केंद्रीय गृह मंत्री श्री Amit Shah द्वारा शासकीय संसाधनों का दुरुपयोग करते हुए भाजपा के पक्ष में चुनाव प्रचार करने के साथ साथ शासकीय अधिकारी कर्मचारियों को कमल के पक्ष में काम न करने पर देख लेने की धमकी देना, चुनावी प्रक्रिया को बाधित करना तथा madhya pradesh के मुख्यमंत्री एवं भाजपा नेताओं द्वारा प्रदेश के शासकीय अधिकारी कर्मचारियों के भय का वातावरण निर्मित किया जा रहा है, जो कि संवैधानिक मूल सिद्धांतों के विपरीत है, खुला उल्लंघन है, आदि आदि आदि, यही सब इन लोगों ने लिखा हुआ है।
तो ये कांग्रेस की तरफ से मुख्य निर्वाचन अधिकारी को लिखी गई ये चिट्ठी है। कांग्रेस कहती है जी ये जो Amit Shah कह रहे हैं ये बहुत गलत कह रहे हैं, अधिकारियों को डरा धम डरा रहे हैं, धमका रहे हैं। इसका मतलब यही है कि अधिकारी जो है कमल के पक्ष में वोट डलवाएं, वोटिंग करवाएं, उनका परम कर्तव्य है कि कमल जहां हार रहा हो उसको जितवाएं। ऐसा कहने का पूरा लब्बोलुआब ये है कांग्रेस का madhya pradesh के भीतर। अब यही बात ये अमर उजाला का जो अखबार है ये कह रहा है, क्योंकि ऑथेंटिसिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसीलिए हम कटिंग्स ज़रूर आपके सामने रखते हैं, क्योंकि हम अगर झूठ बोलें, हम अगर झूठ बोलते पाए जाएं तो आप हमारे पीछे हमारे सामने अखबार क्या कह रहे हैं, दूसरी चीज़ें क्या कह रही हैं वो देख लें, पढ़ लें, समझ लें, ताकि खबर के ऊपर आपको विश्वास रहे। ये ulta chasma uc में pragya mishra जी ने जो सिद्धांत बनाया है हम लोग उस पर काम करते हैं और उसी के तहत आपको खबर बताते हैं, क्योंकि अपने मुंह से बताई गई खबर सामने वाले को सच लगती है, झूठ लगती है, ये मालूम नहीं होता है। उसके साथ सबूत होना बहुत आवश्यक है और पत्रकारिता का सिद्धांत भी है दोस्तों कि बिना सबूत के कोई खबर नहीं होनी चाहिए। तो अब आपने देखा, समझा, जाना कि अधिका जो Amit Shah जी हैं वो धमकी पर उतर आए हैं। क्यों उतर आए हैं, क्यों उतरना पड़ गया है धमकी के ऊपर, वो तो आप समझ ही सकते हैं। उसके लिए ये ओपिनियन पोल madhya pradesh का लगा ही हुआ है। हार की बौखलाहट है, जब आदमी हारने लगता है तो फिर उसको धमकी दिखाई देती है कि डर से, धमकी से ऐसे ही आदमी काम कर दे, ऐसे ही कुछ कुछ तो हो जाए, कुछ तो हाथ पैर मारे। जब हाथ पैर मारता है आदमी तो धमकी दे। खैर, इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है, क्या समझना है, आप क्या कहते हैं, कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपकी राय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जो कहते हैं, जो लिखते हैं, जो बताते हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उससे बहुत चीज़ें साफ़ होती हैं। तो ulta chasma uc के यूट्यूब चैनल पर वीडियो आप ये देख रहे हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हर हर वीडियो में हम बाद में बताते हैं आपको। Facebook पर देख रहे हैं तो फॉलो करिए, ऊपर फॉलो लिखा हुआ है, यहाँ धन से अंगूठा मार दीजिए इस जगह। और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यहाँ सब्सक्राइब लिखा हुआ है, यहाँ नीचे करिया रंग का, उस पर भी अंगूठा मार दीजिए, दबा दीजिए, तो आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे। आप साथ आएंगे तो सच को समर्थन मिलेगा। आपके साथ आने का मतलब ही सिर्फ यही है, क्योंकि जो खबर हम आपको बता रहे हैं, दिखा रहे हैं, ये खबर किसी भी गोदी मीडिया पर आपको देखने को नहीं मिलेगी, देखने को नहीं मिलेगी। मैं नाम बदल दूंगा अपना अगर आपने ये खबर किसी गोदी मीडिया के ऊपर देख ली तो। जो हम आपको बता रहे हैं, दिखा रहे हैं, वो सच दिखा रहे हैं। और अगर आप सहयोग करेंगे, शेयर करेंगे, एक शेयर कम से कम करेंगे तो सच सौ की रफ्तार से आगे भागेगा और गोदी मीडिया के झूठ प्रपंच और प्रोपेगेंडा को हराएगा। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।